Hey guys welcome back to Shraddha gallery मैं हूँ श्रद्धा। आज बहुत ही खास रेसिपी बनाएँगे। तो मेरी पर्सनली रिक्वेस्ट है रेसिपी को लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को ज़रूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए friends.
Hey guys welcome back again my new delicious tasty and very very healthy recipe. और देखिए फ्रेंड्स आज रेसिपी मैंने Handi में बनाई हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है Handi में जो भी मैं बनाती हूँ वो टेस्टी बनता है, इसलिए मैं Handi में बनाती हूँ। तो आज की रेसिपी है andadambriyani, जिसको आप खाएंगे ना तो बस उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे, इतना टेस्टी ये andadambriyani बना है। हर छोटी टिप्स है जिसको मैंने यहाँ पे बताया है, तो वीडियो को पूरा देखिए, लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना है। तो देखिए आठ अंडे हैं तो उसको बॉईल किया है मैंने और बीच में से कट लगाया है। तो अंडे जब बॉईल कर रही थी मैं, तब मैंने यहाँ पे दो आलू है उसको भी बॉईल कर लिया है। तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। अब मैं बताती हूँ आपको कि चावल को किस तरह से पकाना है। लंबे दानों वाला चावल है। सबसे पहले बहुत सारा यहाँ पे पानी मंडाना है, उसमें आधा नींबू, दो तेज़पत्ता, थोड़ा सा नमक, दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और एक मसाले वाला जो स्टार फूल होता है वो डालना है। पानी को बॉईल करना है और फिर चावल को डालना है। वो वाला वीडियो मेरा थोड़ा डिलीट हो गया फ्रेंड्स, सो आप समझ लीजिए। अब चावल को आपको अस्सी परसेंटेज ही पकाना है, हंड्रेड परसेंट यहाँ पे आपको चावल को नहीं पकाना है। अगर आप मेरी ट्रिक से इस तरह से चावल पकाएंगे तो बहुत ही परफेक्टली चावल पकता है और ऐसा खिला खिला रहता है चावल, क्योंकि इसमें हमने नींबू डाला है और जो मसालों का फ्लेवर है वो चावल में आ जाता है। बहुत ही बढ़िया खुशबूदार चावल ये बनके रेडी हो जाता है। तो चलिए अभी हम ना अच्छे से तड़का लगाते हैं Briyani का। तो देखिए मैंने Handi में थोड़ा ऑयल ज़्यादा ही डालना है, क्योंकि हमको यहाँ पे ना कम से कम मैंने पाँच या छः प्याज है तो इसको लंबा लंबा इस तरह से बारीक बारीक काटा है। तो प्याज को हमको क्रंची रखना है, तो गैस की फ्लेम को हाई करना है और हमको ना इसको अभी फ्राई करना है। तो देखिए मैंने इस तरह से फ्राई कर लिया है। यहाँ तक देखिए वीडियो फ्रेंड्स, अच्छा लग रहा है वीडियो, आगे की रेसिपी भी बहुत ही अच्छी है। तो वीडियो को आप पूरा देखिए और लाइक कर दीजिए और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैंने सारे जो प्याज है उसको एक साइड में एक प्लेट में निकाल लिया है। तो चलिए अभी तड़का लगाते हैं। थोड़ा सा ऑयल है तो उसमें मैंने एक बड़ी इलायची है, एक छोटी इलायची है और तीन से चार यहाँ पे काली मिर्च है, तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आने के लिए मैंने डाला है। अब आधा टीस्पून मैंने यहाँ पे जीरा डाला है और दो से तीन हरी मिर्ची है उसमें उसको मैंने बीच में से कट लगाया है। और बहुत ही बढ़िया फ्लेवर के लिए जिंजर गार्लिक पेस्ट है एक से डेढ़ चम्मच डालना है। उसी में मैंने हरा धनिया को भी पीसा है। तो बस मसाले को थोड़ा सा हमको पकाना है। अब आप अपने हिसाब से अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मिर्ची पाउडर और नमक ऐड कर दीजिए। मैंने तो एक चम्मच मिर्ची डाला है। थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। हल्दी से तो बहुत ही बढ़िया कलर और टेस्ट आता है। और ये सब हो गया है। मसाले को पका लीजिए अच्छे से। अब हम यहाँ पे अंडे और आलू डाल देंगे। तो सबसे पहले मैंने आलू डाला है, उसके बाद में आधा मिनट पकाया है, फिर अंडा डालना है। और यहाँ पे मैंने दो टमाटर है तो उसको डाला है। और आधे ग्लास से भी कम, यानी बहुत ही कम मैंने यहाँ पे वाटर ऐड किया है। ढक्कन लगा दे और बस अभी हमको एक मिनट इसको पकाना है कि जो मसालों का फ्लेवर है अंडों के अंदर चला जाता है, इसलिए अंडे को आपको कट लगाना है। और फिर मैंने यहाँ पे ना थोड़ा सा Briyani masala डाला है और धनिया पाउडर है उसको भी डाला है। अब आधे अंडे हम यहीं पे रखेंगे और आधे अंडे में अंडे और आलू दूसरे एक कटोरी में मैंने निकाल लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक लेयर लगाएंगे ये जो चावल की। तो चावल को देखिए मैंने किस तरह से ऐसा हर तरफ अच्छे से स्प्रेड कर दीजिए। उसके बाद में यहाँ पे प्याज को डालेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़े से पुदीने के पत्ते, तो मेरे पास में बहुत ही कम थे। फिर मैंने जो दो अंडे हैं उसको डाला है और फिर से हम थोड़ा सा इसमें जो चावल बचे हैं उसको यहाँ पे पूरा ऐसा अच्छी तरह से फैला देंगे। और फिर से वही सेम प्रोसेस करना है आपको, प्याज डालना है, थोड़ा सा हरा धनिया, पुदीने के पत्ते। पुदीने के पत्ते से ना बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और जब जो बचा हुआ अंडा है, आलू है और masala है तो मैंने इस तरह से अच्छे से डाल दिया है। अब मैंने थोड़ा सा इसमें फूड कलर ऐड किया है, आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हो, पर Briyani में थोड़ा हल्का सा हरा कलर दिखता है तो अच्छा लगता है खाने में। अब देखिए वाटर को भी आपको ऐसा स्प्रिंकल कर कर ही डालना है, डायरेक्ट ग्लास से यहाँ पे वाटर ऐड नहीं करना है। इस तरह सब तरफ अच्छे से वाटर आपको डालना है। तो आधा ग्लास मैंने पानी इस तरह से डाल दिया है। और बहुत ही बढ़िया फ्लेवर के लिए आपको यहाँ पे घी को ऐड करना है और पंद्रह मिनट आपको बहुत अच्छी तरह से Briyani को पकाना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये बन गई हमारी andadambriyani। बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी बनी है। हर एक दाना इसका खिला खिला बना है। और जो मैंने टिप्स और ट्रिक्स बताई हूँ उसी तरह से अगर आप Briyani बनाएंगे तो आपके घर में भी इसी तरह से बहुत ही स्वादिष्ट Briyani बनेगी। तो बस इस Briyani को ज़रूर लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.